YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
आगे बढ़ेंगे। नोएडा के सेक्टर 11 में मकान में दिन दहाड़े चोरी की घटना सामने आई। वहीं चोर घर में रखे लाखों की ज्वेलरी और कैश लेकर फरार हो गया। घटना का पता उस वक्त चला जब दंपति अपने बीमार पिता को देखने गए हुए थे और घर वापस आए तो मकान का ताला टूटा हुआ मिला और वहीं घर के अंदर जाकर देखा तो सामान भी बिखरा हुआ मिला और देखते ही देखते करीबन पांच लाख रुपए कैश और करीबन आठ लाख की ज्वेलरी गायब थी। तभी घटना की सूचना पुलिस को दी गई और सूचना मिलते ही मौके पर पुलिस पहुंची, घटना का जायजा लिया और चोरी का मामला दर्ज करके पुलिस जांच में जुट गई। तो पूरा मामला पुलिस की तरफ से दर्ज कर लिया गया है। दिन दहाड़े लूट का ये मामला सामने आया है। चोरी की गई है एक घर में और लाखों का सामान चोरी हो गया, ज्वेलरी भी चुरा ली गई। और जब दंपति अपने पिता से मिलने के लिए कहीं बाहर गए हुए थे उस वक्त वारदात को अंजाम दिया गया। मकान में दिन दहाड़े चोरी की घटना को अंजाम दिया गया। और आपको बता दें कि जब दंपति घर पहुंचा तो सारा सामान बिखरा हुआ मिला, जिसके बाद जब छानबीन की गई तो कई लाखों का सामान भी चोरी पाया गया और लाखों का नकदी भी चोरी पाया गया। मकानों, मकान में दिन दहाड़े लूट की वारदात को, चोरी की वारदात को अंजाम दिया गया, लाखों का सामान चोरी हो गया और फिलहाल पुलिस ने पूरा मामला दर्ज कर लिया है। आगामी कार्रवाई में पुलिस जुट गई है।
जी करीबन चार से पाँच लाख रुपए कैश है और उसके साथ साथ ज्वेलरी है जो कि सात आठ लाख रुपए की है। और जो छोटे बच्चों की गुल्लक है उन्होंने गुल्लक को भी नहीं छोड़ा और गुल्लक को भी तोड़ दिया। तीन चार गुल्लकें हैं जो बच्चों की थी, सबको तोड़ दिया। सारा सामान इधर उधर फेंक के वो गए हैं। उस समय घर पर कोई नहीं था जी, हम अपने फादर के पास गए हुए थे जो कि थोड़े बीमार चल रहे हैं और ज़्यादा दूर नहीं गए थे, हम यहाँ सेक्टर फिफ्टी सिक्स ही गए थे बस। पुलिस उसी टाइम आ गई, ज़्यादा समय नहीं लगा, जो भी उचित दर होगा उस समय वो आ गई। पर नहीं, आसपास कोई सीसी कैमरा नहीं, हमारे पास भी नहीं है ना इस सोसाइटी में है।